Hi everyone, Gillz Mentor के ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर मैं आप सबका वेलकम करता हूं। हरियाणा जीके जो हरियाणा के बहुत सारे पेपर्स आपके आगे होने वाले हैं, उम्मीद ऐसी है कि ये पेपर्स आपके अगस्त में शुरू हो जाएंगे। तो आपके पास कुछ ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ, तो हमने इसके लिए एक छोटी सी सीरीज चलाई है ताकि आपको हम PREVIOUS YEAR के जो क्वेश्चन सेट इंपॉर्टेंट हैं वो हम आपको रिपीट करवाएंगे और इसके साथ में आपको मैं एडिशनल फैक्ट जितने भी मैक्सिमम हो सकते हैं, जैसे हम किसी क्वेश्चन की बात करें, अगर आपको पेपर में पूछा जाता है कि महेंद्रगढ़ के फाउंडर कौन थे, संस्थापक कौन थे, तो आपको ऐसे क्वेश्चंस किसी न किसी बुक में या आप अगर नेट पे सर्च करोगे तो उसका ऑप्शन मिलेगा। मैं आपको चारों के चारों ऑप्शंस का चीरफाड़ करके उसका पूरा ऑपरेशन करके आपको पूरा समझाने की कोशिश करूंगा ताकि हम लोग मैक्सिमम से मैक्सिमम इस सेशन में कुछ सीखने को आपको मिलेगा और मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको सिखा पाऊँ। अगर आप चाहते हैं कि आप तक सरकारी नौकरी की भी सबसे पहले अपडेट पहुंचे तो आप इस चैनल को SUBSCRIBE करना नहीं भूलें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा। तो गाइज इस लाइव सेशन को आप ज़रूर आगे शेयर करें, क्योंकि आप अगर इस पेपर को नहीं दे रहे हैं या आपको ये सेशन अच्छा नहीं लग रहा तो आप ये सोचिएगा कि आपकी वजह से किसी न किसी और को डेफिनेटली पढ़ने का मौका मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे जो युवा लोग हैं कहीं ना कहीं नौकरी का सपना है और पढ़ने की इंटरेस्टेड हैं, पढ़ने के इच्छुक हैं, लेकिन संसाधनों की वजह से वो पढ़ नहीं सकते। तो आपका सहयोग कम से कम उनकी तरफ ज़रूर होना चाहिए। तो आप ज़रूर आगे हमें सपोर्ट करिएगा ताकि हमें भी हौसला मिले आपके लिए काम करने के लिए। और बाकी क्लासेस कंटिन्यू चल रही हैं, आप उन्हें डेली देखिएगा। और स्पेशल तौर पर पंजाब गवर्नमेंट की जितनी भी भर्तियां आएंगी बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेंगी, उनकी प्रिपरेशन आपको फ्री में करवाई जाएगी। So let's start the session. ठीक है, हम डिस्कशन करेंगे वन बाय वन क्वेश्चंस पे और पूरी मैं जानकारी दूंगा आपको। Haryana Khadi and village industry board की स्थापना कब हुई है? तो इसका चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं। करेक्ट इसका आंसर की बात करते हैं सबसे पहले, तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number B, first February 1969। अगर आपको यही क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि हरियाणा में एजुकेशन बोर्ड कब स्थापित किया गया, तो हरियाणा का एजुकेशन बोर्ड कहाँ पर स्थापित किया गया? भिवानी के अंदर। तो उसकी डेट भी 1969 ही पूछी जाती है। हालांकि ये पिछले पेपर में पूछा गया है, तो आपको ऐसे क्वेश्चंस याद रखने हैं, राइट। अब इसके साथ में बात करते हैं कि कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या-क्या पूछ सकता है पेपर वाला आपको। इसी के साथ में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें अगर आपको बात करें कि बैक डेट पूछने की, तो वो आपसे ऐसे पूछ सकता है कि जैसे यूनिवर्सिटी की बात करें, चौधरी चरण सिंह जो यूनिवर्सिटी है वो कहाँ पर है, और इस ये आपको ऐसा भी पूछा जा सकता है कि कब इसको स्टैब्लिश किया गया, तो ध्यान रखिएगा 1970 के अंदर शुरू किया गया था, ठीक है।
इसी के साथ में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऐसे बन जाते हैं कि आपको डेट वाइज ये भी क्वेश्चंस पूछ सकता है कि महेंद्रगढ़ को कब यानी स्थापित किया गया, तो 1966 के अंदर किया गया। तो मैं ऐसे क्वेश्चंस आपके लिए कंटिन्यू करवाऊंगा, राइट। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। गुड़गांव का नाम गुरुग्राम कब रखा गया? ठीक है, तो गुड़गांव का नाम गुरुग्राम कब रखा गया, ये पेपर में पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर क्या होगा, फर्स्ट नवंबर 1960। तो फर्स्ट नवंबर 1966 को इसका गठन किया गया था। लेकिन इस क्वेश्चन की बात करें तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ट्वेल्थ अप्रैल 2016 को गुड़गांव से इसका नाम गुरुग्राम कर दिया गया था। अब यानी पेपर में आपको सिर्फ यहाँ तक सीमित नहीं करेगा पेपर वाला, आपको ऐसे पूछ सकता है, वो चीज़ें आप लिख लीजिए, रट लीजिए। इसको गुड़गांव साइबर सिटी के नाम से भी जाना जाता है, मसानी मेडिसिटी सोलर सिटी के नाम से भी जाना जाता है, इसको मिलेनियम सिटी के नाम से भी जाना जाता है, ये भी ध्यान रखना। यहाँ की बात करते हैं तो नेशनल जो हाईवे 48 है वो गुरुग्राम से निकलता है, ये भी आपको पेपर में याद रखना होगा। माना ऐसा जाता है कि जो यहाँ पर काफ़ी पर्यटन स्थल है, जहाँ तक पेपर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जो सुल्तान लेक है वो पेपर में बहुत बार पूछा गया कि वेयर is Sultan lake, तो सुल्तान लेक है वो फर्रुख नगर है गुरुगामा के अंदर, ठीक है, गुरुग्राम के अंदर फर्रुख नगर है, वहां पर सुल्तान लेक है। पेपर में आप इसको अच्छे से करिएगा, नोट कर लीजिए सुल्तान लेक, ठीक है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीजें आपको गुरुग्राम के संबंधित पूछी जा सकती है कि वो पेपर में पूछा जा सकता है कि शीतला माता का टेम्पल कहाँ पर है, तो वेयर is Sheetla Mata temple, तो शीतला माता टेम्पल भी कहाँ पर है, गुरुग्राम के अंदर है, ठीक है। तो ये पेपर में पूछा जा सकता है। और इसका एक जो वर्शिप जो एक बोर्ड बनाया गया, कमेटी बनाई गई थी, जिसका गठन कब किया गया था, 1991 के अंदर किया गया था। इस बोर्ड के अंदर टोटल 11 पर्सन है, ये भी आपको याद रखना होगा, ठीक है। और जो प्रदेश के जो सीएम है वो इसके चेयरपर्सन होंगे। इसके अलावा जो गुरुग्राम के अंदर बात करते हैं, सोना बहुत फेमस है। सोना का मतलब वो वाला नहीं, सोना अगर हिंदी की बात करूं तो ऐसे, ठीक है, ये पर्टिकुलर एक ऐसा प्लेस है, ये गर्म जो जल का चश्मा है इसके लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, ठीक है। इसके अलावा लेक की बात करते हैं तो दमदमा लेक आपको बहुत पूछा जा सकता है। इसके अलावा पटौदी महल के बारे में पूछा जा सकता है। और अगर पूछा जाए आपके वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, बर्ड सेंचुरी की बात पूछी जाए तो सुल्तानपुर है। अब देखो गुरुग्राम को याद कैसे करना है, आप इसकी इसको एक ट्रिक से याद करिएगा कि गुड़गांवा का मतलब है कि गुड़, ठीक है। तो आप ये रखिएगा कि यहाँ पर वैसे भी बात, बात बताऊं कि गुड़गांवा के अंदर गांव बहुत ज़्यादा हैं, तो आपको ऐसा याद रखना होगा, झाड़ियाँ काफ़ी है यहाँ पर, ठीक है।
तो मतलब यहाँ के जो सारे लोग हैं वो बहुत ज़्यादा गुड़ खाते हैं, बहुत ज़्यादा गुड़ खाते हैं। तो गुड़ खाने की वजह से इन्हें क्या हो जाता है, दमा हो जाता है। तो आपको दमा से क्या याद रहेगा, दमदमा झील, ठीक है, दमदमा जो लेक है वो याद रहेगा। तो उसकी वजह से क्या है कि सारे लोग फिर कहाँ जाते हैं, दवाइयाँ लेने तो जाते नहीं हैं, तो वो क्या करते हैं कि गर्म जल का जो एक चश्मा पहनते हैं, चश्मा पहनने पर वो शीतला माता मंदिर चले जाते हैं मत्था टेकने के लिए, ठीक है। तो शीतला माता मंदिर जाने के बाद में वहाँ से वो पक्षियों को दान करने के लिए सुल्तानपुर जो, जो वाइल्ड लाइफ एरिया है वहाँ पर वो जाते हैं, लेक पर जाते हैं। तो इससे आप एक तकनीक हो गई कि इनको अच्छे से आप याद कर सकते हैं। हालांकि बताने को तो यहाँ पर ऐसे भी बता सकता हूँ कि फेस्टिवल क्या क्या लगते हैं। बुद्धा माता का फेस्टिवल है, शीतला माता का है, इसके अंदर महादेवा का है, भक्त पूर्णमल का है, बुढ़ी तीज का मेला लगता है यहाँ पर, ठीक है, और शाह चोखा खोरी कौन भूल सकता है। तो ऐसी चीज़ें हैं बहुत सारी आपको यहाँ से पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो एमिटी जो यूनिवर्सिटी है वो 2010 में बनाई थी, वो भी गुरुग्राम के अंदर है। मेट्रो है 2010 में शुरू की थी, वो भी गुरुग्राम के अंदर है, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे जैसे कि सिकंदरपुर है, वहाँ पर चीनी मिट्टी के बर्तन बनते हैं, ठीक है, ऐसा ही पूछा जा सकता है। एजुकेशन में सबसे ज़्यादा अगर एजुकेटेड एरिया की बात करें तो गुरुग्राम है। अगर बात करें 2018 2019 के अंदर जो बात करते हैं स्वच्छ भारत अभियान के अंदर, तो गुरुगांव है वो सबसे इंडिया की बात करें तो सबसे पोल्यूटेड एरिया है, ठीक है। तो ऐसा भी पेपर में पूछा जा सकता है। और हरियाणा की बात करें तो चार डिस्ट्रिक्ट आपको याद रखने होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हरियाणा की शहरी जन्म स्तर प्रति मतलब क्या है भाई, जो शहरी जो लोग हैं उनका जन्म दर क्या है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। ये भी आपको याद रखना होगा, पेपर के संदर्भ में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अनकाई दलदल कहाँ पाया जाता है? अनकाई दलदल कहाँ पाया जाता है? Very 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 important question है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, सिरसा जिले में, ठीक है। अब सिरसा जिले की बात करते हैं तो सिरसा जिला पेपर में बहुत ज़्यादा बार पूछा जा सकता है, हालांकि पूछा भी गया है, तो आपको सिरसा के बारे में फैक्ट्स याद होने चाहिए, ठीक है। सबसे पहले तो आपको ये याद रख लेना है कि सिरसा जिले में जो यूनिवर्सिटीज कौन कौन सी हैं, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं कि सिरसा का गठन कब किया गया था, ठीक है, तो 1975 में किया गया था। सारी चीज़ें नोट करो मेरे साथ आप, ठीक है, तब मजा आएगा आपको पढ़ने के लिए। जहां तक बात करते हैं कि सिरसा के अंदर टोटल कितनी बात करते हैं कि तहसील है, तो सिरसा, ऐलनाबाद, डबवाली, कालांवाली। इसके अलावा पेपर में आपको क्या पूछा जा सकता है कि जो तीन लाल की बात करते हैं, देवी लाल, ठीक है, व्यक्तिगत की बात करते हैं, जो जो इंडिया के बात करते हैं देवी चौधरी देवीलाल थे, जो वाइस प्रधानमंत्री यानी अपने कह सकते हैं कि उप प्रधानमंत्री रह चुके हैं, ठीक है, ये भी आपको याद रखना होगा। और हरियाणा के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। इसके अलावा ओम प्रकाश चौटाला हैं, वो भी सिरसा से हैं। इसके अलावा अगर पूछा जाए, अगर आपको रिवर पूछी जाए तो घग्गर आपको याद रखना है, ठीक है। घग्गर के अलावा जो भाखड़ा कैनल है वो भी सिरसा से निकलती है। इसके अलावा टेम्पल की बात करते हैं तो साईनाथ आपको याद रखना है। सच्चा सौदा का सबसे बड़ा धार्मिक स्थल कहाँ पर है तो वही आपको याद रखना है।
जो इसके बारे में पूछा जा सकता है कि सी डी एल यू कहाँ पर है। सी डी एल यू का मतलब है Chaudhary Devilal university. C D L U paper में पूछा गया है पिछले साल, तो आपको ये भी बताना है, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं कि जो सिरसा का जो महत्वपूर्ण रोल है हरियाणा के अंदर, वीट सबसे ज़्यादा कहाँ पर होती है, सिरसा के अंदर होती है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अगर आपको मस्टर्ड के बारे में पूछा जाए तो आपने महेंद्रगढ़ बताना है, ठीक है। सबसे कम बात करते हैं कि सबसे, सॉरी माफ़ करना, ज़्यादा, ठीक है। फूड पार्क की बात करते हैं तो फूड पार्क यानी सरसा के अंदर है तो वो कहाँ पर है, फूड पार्क की बात करते हैं तो डबवाली के अंदर है, ये आपको याद रखना होगा, ठीक है। डबवाली आप इसको नोट कर लीजिए, फूड पार्क है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो हरियाणा के अंदर सर्वप्रथम जो शुरू की थी नरेगा, तो नरेगा स्कीम थी, नरेगा स्कीम सिरसा और महेंद्रगढ़ में शुरू की गई थी, 2006 के अंदर ये स्कीम शुरू की गई थी। इसके अलावा सिरसा का रोल क्या है, सिरसा में आपको याद रखना है कि जो इंडियन वीमेन हॉकी टीम है उसके जो कैप्टन है, ठीक है, रानी रामपाल है, वो वो कुरुक्षेत्रा के शाहबाद से हैं, लेकिन उसकी जो वाइस कैप्टन है, जो गोलकीपर है, जिसका नाम क्या है, सविता, ठीक है, सविता है, वो कहाँ पर है, सिरसा से है, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको बात करते हैं कि हरियाणा का फर्स्ट फर्स्ट कैशलेस विलेज की बात करें तो वो नैया वाली है, पेपर में ऐसा भी पूछा जा सकता है। शहीद भगत सिंह स्टेडियम सिरसा में है। सबसे ज़्यादा जो गऊ रखने वाले जो सिरसा के अंदर है, सबसे ज़्यादा सिख लोग सिरसा के अंदर है, सबसे ज़्यादा फल सब्जियां सिरसा में होती हैं। इसके अलावा आपको याद रखना होगा कि सिरसा के अंदर अगर आपको किसी वैसे पूछा जा सकता है, बंदर और लंगूर सबसे ज़्यादा सिरसा के अंदर है, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं कि अबू शहर, याद रखना काला तितर के लिए बहुत मशहूर है अबू शहर, ठीक है, अबूब शहर नोट करिएगा, एबूब शहर। जो चीज़ें मुझे आती हैं मैंने हर एक डिस्ट्रिक्ट वाइज से अच्छे से प्रिपेयर कर रखा है, इसलिए मैं वो सारी चीज़ें आपके लिए डिलीवर करना चाहता हूँ, ठीक है। तो इसके अलावा क्या है, जो हॉकी मेन टीम के जो कैप्टन हैं मनप्रीत सिंह, वो जलंधर पंजाब से हैं। लेकिन आपको पेपर में ऐसा पूछा जा सकता है कि इसके जो पुरुष हॉकी टीम के कप्तान हैं सरदार सिंह, सरदार सिंह वो नेशनल टीम है, वो भी कहाँ से, सरसा से। तो ये भी आपको याद रखना होगा पेपर के में, ठीक है। तो फैक्ट्स ऐसे पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ है रानिया। रानिया एक जो एरिया आता है एटीन एटी, अठारह सौ अठारह के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट रिवोल्ट शुरू हुआ था, तो वो भी प्यारे बंधु याद रखिएगा सरसा से शुरू हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं, ठीक है, आगे बढ़े, पांचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। हरियाणा में लगातार सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री थे, सबसे ज्यादा टाइम जो हरियाणा के अंदर जो मुख्यमंत्री रहे हैं, जिसका टेन्योर सबसे ज्यादा टाइम रहा है, तो उसका नाम क्या है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा, आपको याद रखना होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला देखते हैं हरियाणा के मुख्यमंत्री, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के जन्म स्थल का नाम बताइएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पेपर में पूछा जा सकता है, ठीक है। और इसकी बात बता देता हूँ, ये रोहतक, ठीक है, रोहतक का जो गांव है निबाना, निदाना खास, वहां से है। हालांकि जो इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है, जो इनका निर्वाचन क्षेत्र है भैया, वो है करनाल, ठीक है। तो करनाल को आप लोग कर्ण और नाल से याद रख लीजिएगा, बहुत अच्छे हैं। करनाल के बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हैं। हरियाणा का पेरिस किसे कहा जाता है, करनाल को कहा जाता है, ये भी आपको पेपर में पूछा जा सकता है। इसके अलावा करनाल की बात आती है तो करनाल के अंदर आपको कुछ एम्स के बारे में पूछा जा सकता है, इसके गठन के बारे में पूछा जा सकता है, तो सारी चीजें नोट करिएगा, ठीक है। फर्स्ट नवंबर 1966 को इसका गठन हुआ था। इसके अलावा बात करते हैं इसका पुराना नाम क्या है, ओल्ड नेम भी पूछा जा सकता है, तो करनालिया आपको याद रख लेना, तो कैफ और करनालिया आपको इसमें कोई लर्न करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। इसके अलावा देखो यहाँ पर एक इंद्री, इंद्री का मतलब ये है यहाँ पर जो कि कच्ची समाधि ली गई थी, ठीक है, बहुत ज़्यादा फेमस है, पेपर में बहुत ज़्यादा बार पूछा गया करनाल के बारे में, तो ये भी फैक्ट्स आपको याद रखने होंगे। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है, जो मेले लगते हैं, सिमरन दास का मेला लगता है, इसके अलावा जो परासर का मेला लगता है, छड़ियाँ का मेला लगता है, पांडु का मेला लगता है, ये भी आपको याद रखना होगा, ठीक है। कर्ण तालाब यहाँ पर है, कर्ण तालाब यानी वो है महाभारत काल के अंदर जो योद्धा कर्ण थे ना, ठीक है, मान्यता मानी जाती है कि तालाब में नहाते थे, वो भी यहाँ पर है, कर्ण तालाब के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसके अलावा मामा भांजा मुगल सराय, ठीक है, ये भी आपको याद रखना होगा। और पेपर में ये भी पूछा जा सकता है कि सेंट जेम्स चर्च टावर कहाँ पर है, वो करनाल के अंदर है। इसके अलावा पेपर में अगर पूछा जाता है, क्योंकि पीछे पेपर में पूछा गया था कि निर्मल कुटिया बाबा निक्का सिंह का धार्मिक स्थल कहाँ पर है, वो करनाल के अंदर है। इसके अलावा अगर पेपर में पूछा जाए कि अटल पार्क, अटल पार्क यानी ये एक छोटी सी लेक है, वहां पर इसका नाम क्या रखा गया है, अटल पार्क रखा गया है। अगर पूछा जाए पेपर के अंदर कि आपको ये भी पूछा जा सकता है कि आदित्य टेम्पल कहाँ पर है, ठीक है, तो पेपर में पूछा गया था कि आदित्य टेम्पल कहाँ पर है, तो वो भैया करनाल के अंदर है, आपको याद रख लेना है, ठीक है। तो करनाल के अंदर एक एयरपोर्ट स्टेशन भी है जब 1967 के अंदर बनाया गया था, ये भी आपको याद रख लेना है, पूछा जा सकता है। तो हमने वो सारे पॉइंट पढ़ने हैं जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सनातन धर्म संस्कृत पाठशाला की स्थापना कब की गई थी? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा प्यारे बंधु वो होगा 1963। 1963 इज द करेक्ट आंसर है। सनातन धर्म संस्कृत पाठशाला की स्थापना की गई थी। अब सनातन धर्म के बारे में पूछा जा सकता है कि सबसे ज्यादा पुराना इसका मंदिर वगैरह कहाँ है, तो वो अंबाला में है, तो ये भी आपको याद रखना होगा, ठीक है। हो सकता है कि आप में से ज़्यादातर स्टूडेंट्स इस बात की डिमांड करें कि सर ये सारे के सारे पेपर्स आप इंग्लिश में करवाइए, बिकॉज हमारे पास ये पेपर हिंदी मीडियम में अवेलेबल है, तो इसलिए मैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आपको हिंदी में समझाने के साथ में कुछ बातें हैं जो चलती फिरती एज ए आप इसको फनी तरीके से लेकर समझ सकते हैं, जो बहुत ही अच्छे तरीके से हैं। 1937 में अंग्रेजों ने किस नगर को जिला बनाकर सिरसा का मुख्यालय बनाया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा बटियाना, ठीक है, ठीक है, बटियाना इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिसार की मील रोड प्राचीन जैन मंदिर कितना पुराना है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर होगा 1000 वर्ष, ठीक है। अब यानी 1000 से आपको पूछा जा सकता है कि 1000 समथिंग अगर ऊपर भी पूछा जाए तो भी ये है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरातात्विक स्थल बालू की खोज कब की गई थी? तो इसका सही आंसर होगा प्यारे बंधु ऑप्शन नंबर डी 1976।
Seven is the right answer. ऐतिहासिक स्थल बालू यानी कैथल के अंदर है का उत्खनन की बात करते हैं कब हुआ था, क्योंकि खोजकर्ताओं ने यहाँ पर किया था, तो इसका सही आंसर है नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी एट से नाइनटीन एटी के बीच में। तो कैथल के बारे में यार और क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकती हैं, हम थोड़ी सी वहाँ गौर कर लेते हैं। कैथल के बारे में पूछा जा सकता है, देखो पढ़ने को तो वैसे आप सब लोगों ने अच्छे से पढ़ी रखा है कैथल के बारे में, लेकिन पेपर में आपको पूछा जा सकता है। अब मैं आपसे पूछता हूं कि पेपर में क्या क्या पूछा जा सकता है। कैथल के बारे में पहली बात तो आपको ये पूछा जा सकता है कि कैथल का पुराना नाम क्या है, तो पुराना नाम आप ना कपिल के नाम से याद रखिएगा, कपिल मुनि की नगरी, ठीक है। कपिल शर्मा, कपिल जो शो चलता है ना, तो वो कैथल से है, बस आप उससे रिलेट कर लीजिए इसको। दूसरा है ये किससे अलग होके बना है, ये करनाल से अलग होके बना है, करनाल से अलग होकर बना है कैथल, ठीक है। अब यानी आपको कैथल से क्वेश्चन क्या क्या पूछे जा सकते हैं, ये हरियाणा की भैया आपको पूछी जा सकती है, छोटी काशी है, बड़ी काशी है, ऐसा पूछा जा सकता है। रजिया सुल्ताना का मकबरा है, रजिया सुल्ताना कौन थी, पहले तो ये सुन लो। इल्तुतमिश की जो बेटी थी रजिया, और उसके पति का कत्ल इसी यानी सरदारों के द्वारा कैथल के निकट कर दिया गया था, और यहाँ पर उसकी मृत्यु होने के बाद 1240 में मकबरा बना दिया गया था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। ग्यारह रुद्री शिव मंदिर कहाँ पर है, कैथल के अंदर है, ठीक है, केवल शिव मंदिर, तो आप इससे केवल से याद रखिएगा, ठीक है। इस मंदिर में महाभारत काल में अर्जुन ने शिव को प्रसन्न करने के लिए तप किया था और उसे जिसे हम कहते हैं कि पाशुपतात्र प्राप्त किया था, ठीक है। इसके अलावा अंबी, जो आपको अंबी के पूछा जा सकता है कि अंबिकेश्वर महादेव मंदिर कहाँ पर है, कैथल के अंदर है। मीरा जो नौबहर पीर का मजार कहाँ पर है, वो भी कैथल के अंदर है। यहाँ पर यूनिवर्सिटीज पूछी जा सकती है, राधा कृष्ण सनातन जो धर्म कॉलेज है वो यहाँ पर है, कैथल का सबसे पुराना 1954 में बना था। इसके अलावा आपको इंदिरा गांधी जो विमेन यूनिवर्सिटीज की बात पूछी जा सकती है, तो ये भी 1970 में बनी थी, कहाँ पर है ये, कैथल के अंदर है। और इसके अलावा जो इंदौर स्टेडियम है वो भी कैथल के अंदर है, ठीक है। नीलम यूनिवर्सिटी कैथल में भैया पूछी जा सकती है पेपर में, ये भी याद रखिएगा। गुरुद्वारा साहिब जो नीम साहिब है, नीम साहिब गुरुद्वारा कहाँ पर है, कैथल के अंदर है। और मंजी साहब भी कैथल के अंदर है, गीता मंदिर भी यहाँ पर है, और सरस्वती और घग्गर का निवास यहाँ से होता है, ठीक है। हालांकि सरस्वती तो विलुप्त हो चुकी है, लेकिन पेपर में पूछा जा सकता है आपको, तो मैं ये फैक्ट्स आपके लिए शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा आपको कुछ चीज़ें और याद रख लेनी कैथल की। कैथल में आपको पूछा जा सकता है कि जो एक सरस्वती जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो 1988 के अंदर बनी थी, वो कैथल के अंदर है, ठीक है। तो बढ़ लेते हैं आगे फटाफट से, ज़्यादा आपको क्वेश्चंस अच्छे लग रहे होंगे तो प्लीज़ मुझे जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। हरियाणा के हिसार जिले के अग्रोहा और बरवाड़ा में प्राप्त सिक्कों में हरियाणा के किस गणराज्य के संबंध में जानकारी मिलती है, ठीक है। तो जल्दी से मुझे इसका आंसर ढूंढ के बनाने बताने की कोशिश करिएगा। मैं आपको सिर्फ दो सेकंड्स देता हूँ, दो सेकंड के बाद में मैं आपको कुछ फैक्ट्स भी बताने की कोशिश करूंगा कि हरियाणा हरिया हिसार के संबंधित फैक्ट्स क्या क्या हो सकते हैं, हिसार का गठन कब किया गया था, हिसार के संबंधित आप कैसे और भी अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रख सकते हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, अगर गणराज्य। याद करिएगा वापस से, अगर गणराज्य, मेरे साथ एक बार और बोलिएगा, अगर गणराज्य, ठीक है।
तो आपको हिसार के बारे में क्या पूछा जा सकता है, हिसार का गठन कब हुआ है, जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और इसके अलावा पूछा जा सकता है कि हिसार किस चीज़ में अग्रणी है, हिसार से कौन आता है, ठीक है, हिसार किसके लिए प्रसिद्ध है, ये भी आपको चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो बस हम बेहतर ज़्यादा चीज़ें कब याद रख सकते हैं प्यारे बंधु, हम तभी चीज़ें याद रख सकते हैं जब अपने किसी न किसी टॉपिक से किसी न किसी चीज़ को रिलेट करेंगे। हिसार की बात करते हैं, जब हरियाणा का गठन हुआ था 1966 में, तभी यानी इसका गठन किया गया। दूसरी बात है, हिसार को किसने बसाया है, तो फिरोज शाह तुगलक का टाइम था तेरह सौ चौवन, यानी 1354 की बात है, हिसार की स्थापना की थी। तब यानी माना यह जाता है कि हिसार ए फिरोजा रखा था, जिसका अरबी भाषा में अर्थ होता है फिरोज का किला, तो फिरोज शाह द्वारा बसाया गया, ठीक है। दूसरी बात, आपको कुछ मैं ट्रिक से चीजें याद कराने की कोशिश करूंगा, ठीक है। गुजरी महल यहाँ पर है, इसके अलावा आर्य मंदिर है, बिश्नोई मंदिर है, दिगंबर जैन है, ठीक है। इसके अलावा जैसे कि देवी भवन मंदिर है, बुआ कुंवारी मंदिर है, सेंट थॉमस चर्च है, चार जैसे कुतुब हम कह सकते हैं दरगाह है, मीर साहिब की मज़ार है, ब्लू बर्ड है। इसके अलावा अग्रोहा का किला है जिसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं। तो ये माना यह जाता है कि जो अग्रोहा का किला है महाराजा अग्रसेन द्वारा यह बनवाया गया था। लाट बाग, जहाज कोठी कौन भूल सकता है, प्राण पीर बादशाह का मकबरा यह है, ठीक है, जहां पर प्रेजेंट के अंदर जो एक गवर्नमेंट, हालांकि वहां पर एक यूनिवर्सिटी बनाई गई है, ठीक है, उसके जो बैक साइड के अंदर सूफी पीर जो बहलोल का मकबरा है उसी पास में है। गुजरी और शेख जुनेद की मजार है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं। अब मैं आपको कैसे याद करता हूँ, मैं कैसे याद करता हूँ वो चीज़ें बताता हूँ। मैंने इसको रिलेट किया कि गुजरी की शादी किससे हुई है, जुनेद से हुई है। अब ये जुनेद से जैसे शादी हुई, शादी हुई कहाँ पर है, प्राणपीर की दरगाह पे हुई है। प्राणपीर की दरगाह के बाद में इन्होंने सोचा कि कहीं बाग में चलते हैं घूमने, तो बाग का मतलब आपने लाट बाग याद रखना है, ठीक है। तो इन्होंने सोचा कि जाएं किस पे, तो इन्होंने क्या किया, एक जहाज में बैठने की बात की। तो जहाज में इन्होंने कोठी ले ली, ठीक है। तो उस कोठी में बैठकर इन्होंने सोचा कि सबसे पहले धार्मिक स्थलों पर घूमने चलते हैं। धार्मिक स्थलों पर सबसे पहले ये जाते हैं कहाँ पर, आर्य टेम्पल के अंदर, ठीक है। उसके बाद में जाते हैं दिगंबर टेम्पल के अंदर, ठीक है। दिगंबर जैन, जैन के नाम से याद रख लीजिए, सभी जो जितने भी धर्म हैं उन्हीं के, ठीक है। इसके अलावा यानी बिश्नोई टेम्पल के अंदर, ठीक है। इसके अलावा हालांकि मैं आपको सिर्फ याद करवा रहा हूँ, किसी भी प्रकार के धर्म का कोई मंदिर मस्जिद है उसका कोई भी मजाक उड़ाना या किसी प्रकार रिलेट करना मेरा उद्देश्य नहीं है, ठीक है। सिर्फ इसको पॉइंट ऑफ व्यू पढ़ने के तरीके से याद करिएगा। इसके अलावा यानी वो शीलनाथा का डेरा, शीलनाथा का डेरा के अंदर गए हैं, डेरा के अंदर बाद में देवी भवन गए हैं, और देवी भवन के बाद में थक गए तो वो बुआ कुंवारी थी इनकी, वहां पर चले गए, ठीक है। इनकी एक बुआ कुंवारी थी उसके घर में चले गए। वहां पर जाने के बाद में भैया इन्होंने क्या सोचा भी चलो अब काम क्या करते हैं, शाम के समय थोड़ा और घूम लेते हैं। तो और घूमने के लिए इन्होंने क्या किया, ब्लू बर्ड के अंदर चले गए जो हिसार फाजल का रोड पर है। इसके अलावा उन्होंने अग्रोहा का जो फोर्ट देखा, आसीगढ़ का फोर्ट देखा और चार कुतुब दरगाह देखी। तो इससे आप चीज़ें याद रख सकते हैं, क्योंकि एक स्टोरी बनाएंगे ना, स्टोरी से आप बहुत सारी चीज़ें याद रख सकते हैं।
हरियाणा राज्य बीज प्र, जो प्रमाणीकरण संस्था का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये पेपर में पूछा गया क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर होगा पंचकुला। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। पंचकुला में कौन सी पहाड़ियाँ निकलती हैं? शिवालिक की पहाड़ियाँ हैं, आपको ये भी याद रखना है। घग्गर पास से निकलती हैं। इसके अलावा घग्गर में 500 फीट की दूरी पर आप सबको पता होगा उनकी पानी पोल्यूटेड है। इसके अलावा पंचकुला में क्या हो सकता है कि पंचकुला के अंदर एक पुलिस कमिश्नर बैठा होता है। ठीक है, आपको ये भी पूछा जा सकता है कि कमिश्नर कहाँ कहाँ बैठता है। इसके अलावा पंचकुला जो नवगठित इनका, हालांकि नवगठित का मतलब मैं ये नहीं कहूँगा, सबसे लास्ट में तो चरखी दादरी बना था, ठीक है, और 2008 के अंदर पलवल को बनाया गया था। लेकिन पंचकुला के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी आपको पेपर में पूछे जा सकते हैं। चंडीगढ़ में लगता है मनसा, आप सबको पता होगा, ठीक है, दो नाइनटीन उन्नीस सौ पचानवे में जैसे पंचकुला का गठन किया था, तो यहाँ पर सबसे बड़ा मंदिर है वो मनसा देवी का मंदिर है, आपको याद रखना है। ठीक है, तो पिंजौर इसके पास में है, पिंजौर जो पंचकुला डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है, पहले अंबाला में आता था। ठीक है, तो आपको ये भी याद रखना है। माता मनसा देव टेम्पल हो गया, काली माता का मंदिर हो गया पिंजौर में, याद रखिएगा यादविंद्र उद्यान के अंदर सबसे बड़ी आमों की मंडी लगती है। ठीक है, आम का उत्पादन नहीं होता बल्कि मंडी लगती है। मोरनी हिल्स के बारे में आप सबको पता होगा, शिवालिक जो नाडा साहब गुरुद्वारा की तरफ है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि घग्गर यहाँ से निकलती है, सिरसा नदी है, कौशल्या नदी है और पिंजौर हवाई अड्डा भी है। इसके अलावा आपको पंचकुला अर्बन स्टेट का ध्यान रखना है, ठीक है। और जो सूरजपुर है ना, सूरजपुर जो पंचकुला के अंदर आता है, सबसे ज़्यादा सीमेंट का काम वहीं पर होता है, ये भी आपको याद रखना होगा, ठीक है। तो मैंने आपको पूरी कोशिश की है मेरी जी जान लगाकर हर क्वेश्चन के अच्छे से फैक्ट बता दूं। और आज की सीरीज के अंतिम दो क्वेश्चन है, दिल्ली मुंबई वाया रेवाड़ी कौन सा राजमार्ग है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option number D, N H eight. और अंतिम क्वेश्चन है, ठीक है, हालांकि रेवाड़ी के बारे में बहुत सारी बातें हैं, मैं अगले वीडियो में शेयर करूंगा। राज्य में पक्की सड़कों के न्यूनतम घनत्व किस जिले में है? तो इसका सही आंसर आपने बताना है कमेंट बॉक्स में। उम्मीद करता हूं यह सेशन आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। Instagram, TELEGRAM, व्हाट्सएप पे यानी कम से कम तीन तीन चार चार बार आप शेयर करिएगा और मैक्सिमम टाइम तक मुझे इस पे व्यू चाहिए ताकि हम नेक्स्ट स्टूडेंट को और भी अच्छे से कंटेंट अवेलेबल करवा सकें। तो आप सबका मैं बेहद शुक्रिया करूंगा, आप सबने अपना बेशकीमती समय दिया। And thank you so much. Have a nice day, take care, bye bye.